अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी एक chicken ka starter कहिए, ग्रेवी वाला कहिए, जो कहना है कहिए। इसका नाम है Aslam style butter chicken seekh kebab. आ हा हा, क्या बढ़िया दिखता तो है, लेकिन क्या लजीज खाने में लगता है। और इनफैक्ट आप घर पर अच्छे हाइजीन से बना पाओगे, साफ़ सुथरे तरीके से। मैं आपको एक तोड़कर दिखा देती हूँ। ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्या सुपर सॉफ्ट बनी है हमारी सीख और क्या डिलिशियस है, बढ़िया थी, मज़ा आ गया। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आज की जबराट रेसिपी बनाते हैं। चलिए चलिए सबसे पहले हम कबाबों का मसाला बना लेते हैं। तो ये है एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा, छः सात हरी इलायची और मैंने आधा टुकड़ा है ना जावित्री का लिया है। ये एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च है, छः सात लौंग और एक डांडी दालचीनी की। अच्छा, अगर आपके पास पिपली हो तो दो पिपली भी डाल दीजिएगा, मेरे पास है नहीं तो मैं डाल नहीं रही हूँ। ये सारी चीज़ों को एक मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिए और बिना पानी डालकर इस तरीके से पीस लीजिए और पाउडर बना लीजिए। तो ये देख सकते हैं आप, बन गया हमारा मसाला कबाबों वाला। इसे मैं साइड पर रख देती हूँ। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को चॉपर में डाल के चॉप कर लिया और इसे उसके बाद अच्छे से निचोड़ कर साइड पर रख दीजिए। मैंने चॉपर में किया, आप चाहें तो कद्दूकस कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं मसाले बता देती हूँ आपको। आधा या पौना छोटे चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए, अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन्हें मैं साइड पर रख देती हूँ। और ये है प्याज जिसे मैंने निचोड़ कर रखा है। अब हम सबसे पहले ले रहे हैं ये आधा किलो चिकन बोनलेस है, थाई पोर्शन है, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। मैंने चर्बी निकाली थी, दो तीन पानी से धो के नितारने साइड पर रख दिया था। बहुत अच्छा कम्प्लीटली ड्राई हो गया तो मैं यहाँ ब्लेंडर में डाल रही हूँ, लेकिन आपका ड्राई ना हो तो आप पैड ड्राई कर लीजिएगा किचन टॉवल से। हाँ, चलिए अब हम डाल देते हैं ये सारे मसाले जो मैंने आपको बताए थे। प्याज जो साइड पर रखी है पूरी स्क्वीज करी हुई, मतलब निचोड़ी हुई है, पानी बिल्कुल भी नहीं है इसमें, ये भी डाल दीजिए। अच्छा, हरी मिर्चियाँ आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं, मैंने तीन ली है, थोड़ी सी कोतमीर और थोड़ा पुदीना, ये तीनों चीज़ों को डाल दीजिए। और जो मसाला हमने सबसे पहले स्टार्ट में रिमेंबर कबाबों वाला मसाला बनाया है, वो भी सारा डाल दीजिए। और यहाँ पर मैं एक ब्रेड को पानी में थोड़ा सा उलट पलट करके थोड़ा भिगा देती हूँ और अच्छे से निचोड़ कर इसके अंदर डाल देती हूँ। आपके पास ब्रेड ना हो तो आप एक टेबलस्पून भुना हुआ बेसन डाल सकते हैं। इसमें डाल दीजिए तेल, मक्खन, बटर यानी कि, या फिर घी भी डाल सकते हैं। मैंने तेल डाला है। एक छोटे चाय का चम्मच नींबू का रस डाल दीजिए और बहुत अच्छे से चॉपर के अंदर इसे ब्लेंड कर लीजिए। ऐसे अगर आपके पास चॉपर ना हो तो आप मिक्सर जार के अंदर इसे ब्लेंड कर सकते हैं। जब इस तरीके से ब्लेंड हो जाए एकदम, तो आप इन्हें सबसे पहले एक पातर यानी कि थाली के अंदर निकाल लीजिए और इसे फ्रिज में आधे पौने घंटे के लिए रहने दीजिए।
एक मिक्सर जार के अंदर चार हरी मिर्चियाँ डाल दीजिए, एक मुट्ठी कोथमीर यानी कि हरा धनिया और आधी मुट्ठी पुदीना डाल दीजिए। सारी चीज़ें धोई हुई और थोड़ा पानी डालकर बहुत अच्छा बारीक पीस लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। अब एक प्याले के अंदर आधा कप दही ले लीजिए, ना ही खट्टी है ना ही मीठी और रूम टेम्परेचर पे है ये। और आधा कप मलाई, फ्रेश मलाई जो पैकेट की आती है मैंने वो ली है, ये डाल दीजिए। और ये जो हमने मसाला भी पीस के रखा है ये थ्री फोर्थ पोर्शन तक डाल दीजिए। इसके अंदर एक छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला डाल दीजिए, पाँच छः टीस्पून दूध डाल दीजिए और बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इस दही और मलाई का कलर है ना ग्रीन नहीं होना चाहिए, तो एक से दो टेबलस्पून आप चटनी को बचाकर साइड पर रख दीजिएगा। बट मैंने क्या सोचा बचाकर करूंगी क्या, तो मैंने सारी चटनी डाल दी। बट आप एक दो टेबलस्पून जितनी चटनी बचाकर साइड पर रख दीजिएगा, क्योंकि ये वाली रेसिपी के अंदर ना ज़्यादा ग्रीन कलर रहता नहीं है, बट मैंने सारी डाल दी है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसे मिक्स कर लिया, इसे साइड पर रख दीजिए। और यहाँ पर ये आधा घंटा हो चुका है, तो मैं यहाँ है ना इसको डिवाइड कर लेती हूँ इक्वली, तकरीबन आठ नौ सीख बनेगी। थोड़ा सा हाथों को तेल या पानी से ग्रीस कीजिए, सीख लीजिए और उसमें इस तरीके से ये एक पोर्शन को लगा दें, स्प्रेड आउट कर दीजिए। और ये जो मार्क्स आते हैं हाथों की मदद से, उंगलियों की मदद से मार्क्स दे दीजिए। और ये हो गई हमारी एक सीख चिकन की। इसी तरीके से मेरे पास चार है सीख, तो मैंने चारों पर लगा दी है। अब यहाँ ये है कि आपके पास एक ही हो तो एक एक को मार्क्स देते जाएं, शेप देते जाएं और प्लेट के अंदर रखते जाएं, निकाल निकाल कर रखते जाएं। तो उस हिसाब से आपकी सारी सीख बन जाएगी और आप साइड पर रख दीजिएगा। अब मैं क्या कर रही हूँ, फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा मक्खन डाल दीजिए। अब आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं, बट मैं हमेशा मक्खन के साथ ही फ्राई करती हूँ, मस्का बटर। और अच्छा मेल्ट हो जाए तो ये जो हमारी जो चिकन है इसे निकालते जाएं सीख में और लगाते जाएं हमारे ये जो तवे के ऊपर। अब ये मेरी तो चार सीख थी मेरे पास जो होती है, सीलिए को सीख कहते हैं, तो मैं यहाँ पर पांचवी वाली हाथों से बना रही हूँ और डालती जा रही हूँ। अब आप ऐसा ना कर सके, आपके पास एक ही सीख हो तो आप बना बना कर डायरेक्टली एक एक करके डालते जाएं, या पहले सारी प्लेट में बनाकर डाल दें, निकाल लें और उसके बाद आप इसके अंदर फ्राई पैन के अंदर फ्राई कर लीजिएगा, या तंदूर हो तो तंदूर में सीख बना लीजिएगा ये सारी। इन्हें मीडियम आंच पर पकने दीजिए छः सात मिनट तक। पहले तो एक मिनट इन्हें टच मत कीजिएगा, जब एक डेढ़ मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और ओकेजनली इन्हें पलटते हुए तकरीबन छः सात मिनट तक मीडियम आंच पर पकने दीजिए। अब इसे है ना तब तक पकाएं जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन उनके ऊपर मार्क्स नहीं आ जाते। जब तक मार्क्स आएंगे ना तब तक तो चिकन गल भी जाएंगी छः सात मिनट के अंदर। चलिए इन्हें जितना आपने गोल्डन स्पॉट्स दिलाने, जितना गहरे स्पॉट्स दिलाने आप आपके हिसाब से दिला सकते हैं, और अगर आपके पास तंदूर है तो उसमें पका लीजिएगा। छः से सात मिनट हो चुके हैं, चिकन बढ़िया सी बन चुकी है और सीख पे अच्छी कलर आ चुका है। तो मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। डायरेक्टली वही प्लेट में निकालिएगा जिसमें आप सर्व कर रहे हैं। हाँ।
अब आप कहेंगे कि तंदूर में तो पकी नहीं है तो तंदूर का इफेक्ट कैसे आएगा? तो वेट कीजिए, मैं हूं ना। <laughs> साइड पर कोयले को गर्म करने रख दीजिए। अच्छा गर्म हो जाए तो एक वाटी रख दीजिए, उसके अंदर कोयला रखकर इसके ऊपर तेल, घी या मक्खन डालें और इसे क्विकली ढाक दीजिए। तो हमारी जो सीख के अंदर है उसके अंदर कोयले का जो टांडे का फ्लेवर आएगा, ऐसा लगेगा कि आपने बस तंदूर से ही सीख निकाली है। बट हाँ, सिर्फ 3-4 मिनट ही इसे टांडा दीजिएगा, उससे ज़्यादा नहीं, ओवर पावर नहीं करना है कोयले का फ्लेवर। साइड बाय साइड यहाँ पर मक्खन मैंने थोड़ा गर्म पर रखा है, आप आपके हिसाब से जितना मक्खन चाहे उतना ले सकते हैं। चलिए 2-3 मिनट हो चुकी है, कोयले को मैं हटा देती हूँ। अब वो जो हमने दही और मलाई का बनाकर रखा है वो ओवरऑल ड्रिजल कर दीजिए हमारी बढ़िया सी सीखों के ऊपर। इसके ऊपर फिर से थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कीजिए। अब ये आप ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं, लेकिन डालिएगा ज़रूर, टेस्ट बढ़िया आता है। थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और गर्मा गर्म ये जो मैंने बटर को यानी कि मक्खन को मेल्ट किया है वो सारा डाल दीजिए इसके ऊपर। फिर से मैं थोड़ी सी कोथमीर डाल देती हूँ और ये बन गया हमारा Aslam style butter chicken seekh kebab. बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त बनता है, ज़रूर बनाइएगा। अच्छा, वैसे कुछ सीख डिफरेंट स्टाइल्स की मैंने मेरे चैनल पर बनाई है, अपलोड की है आप लोगों के लिए। सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और इसमें हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डालिएगा और मक्खन भी आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा आप, आप एडजस्ट कर सकते हैं। और चाट मसाला ऊपर से स्प्रिंकल करना ना भूलिएगा, बहुत ही मज़ेदार फ्लेवर आता है। मैं आपको एक तोड़कर दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या सॉफ्टली टूटी आप देख सकते हो और क्या बढ़िया दिख रही है और बहुत ही सुपर सॉफ्ट बनी है माशाल्लाह और बहुत डिलीशियस बनी है। हमने खाई है, बहुत मज़ा आया। मैंने तो रोटी के साथ बहुत लगा लगा के खाया है। अच्छा, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो की लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। और चलिए फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।